Hello students, welcome to our channel Maths Mint by Kamlesh. आज मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ class 10 maths exercise 6.2 question number 1 Ncert book से, चैप्टर है triangles. I hope you will please like and subscribe this channel. Thanks. Question में है इन फिगर 1 एंड 2, ये दो फिगर दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये 1 और ये 2, DE parallel to BC और दोनों फिगर में DE DE दिया हुआ है जो पैरेलल BC के है। ठीक है, फाइंड EC इन 1, तो EC ये फाइंड करना है 1 में, एंड AD ये फाइंड करना है 2 में। ठीक है, तो ये देखते हैं क्या जो इसमें पैरेलल लाइन DE दिया हुआ है ट्रायंगल के एक साइड का, तो तुरंत हमारे मन में आना चाहिए पैरेलल लाइन ट्रायंगल से संबंधित कौन सा थ्योरम है। ये है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, जिसको BPT भी बोलते हैं या थेल्स थ्योरम भी बोलते हैं। इसके अनुसार अगर कोई ट्रायंगल के एक साइड का पैरेलल लाइन दूसरे दो साइड को अगर कट करता है तो दूसरे दोनों साइड का लाइन का जो रेशियो होगा वो दूसरे ट्रायंगल के लाइन के रेशियो के बराबर होगा। ठीक है, अगर ये थ्योरम में बताता है। फिर से एक बार देख लें, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या BPT, जिसको थेल्स थ्योरी भी बोलते हैं, उसके अनुसार अगर कोई ट्रायंगल के एक साइड का पैरेलल लाइन खींची जाए तो वह पैरेलल लाइन ट्रायंगल के अन्य दो साइड को सेम रेशियो में डिवाइड करता है। जैसे ये एक ट्रायंगल है, ये भी एक ट्रायंगल है, ये DE दोनों में BC को पैरेलल खींचा गया है DE, और दो साइड AB और AC, AB और AC को दो पॉइंट पर कट करता है, तो AD, DB, AE और CE का रेशियो बराबर होगा। ठीक है, इसको और समझ लेते हैं। मान लीजिए कि ये एक ट्रायंगल है, एक्स वाई जेड एक ट्रायंगल है, इसके पैरेलल एक लाइन है एम एन, ये लाइन खींचा गया है, तो एक साइड जो पैरेलल लाइन है एक्स वाई है एम एन के, बाकी दो साइड है एक्स वाई और एक्स जेड। मान लिया कि इसका मेजरमेंट ए है, इसका मेजरमेंट बी है, ये सी है और ये डी है। तो ये थ्योरी के मुताबिक जो थ्योरम है उसके मुताबिक A by B will be equal to C by D, यही थ्योरम में बताता है। इसी को ध्यान में रख के ये सवाल बनाना है। ठीक है, अब है सॉल्यूशन क्वेश्चन वन का। In triangle A B C, ये ए बी सी ट्रायंगल है, ये लिखना पड़ेगा, ये पैरेलल लाइन है, इसका बी सी का डी ई पैरेलल लाइन है, ये लिखेंगे तभी आगे हमारा प्रूफ होगा। In triangle A B C D E parallel to B C, ये गिवन है हमारा, ठीक है। तो इसके मुताबिक क्या हो गया, ये थ्योरी के मुताबिक या थ्योरम के मुताबिक A D, A D by D B equal to हो जाएगा A E by E C, A E by E C. जैसे यहाँ A by B equal to C by D, ऐसे ही A D by D B equal to A E by E C, ठीक है। इसको लिख देंगे by using basic proportionality theorem, ठीक है। अब इसमें इसका वैल्यू दे देंगे। ए डी है मेरा कितना, one point five, one point five, D B है थ्री, ए ई है मेरा वन और ई सी तो निकालना ही है। अब इस दिस इम्प्लाइज क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, one point five into E C is equal to one into three, तो ई सी is equal to हो जाएगा वन इंटू थ्री थ्री होगा, वन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई है तो इधर डिवाइड हो जाएगा one point five, one point five है तो टेन से अगर कर देंगे तो एक जीरो से ये फाइव रिप्लेस हो जाएगा, तो इसको टेन से कर देंगे तो ये हो गया ई सी इक्वल टू कितना हो गया, थर्टी हो गया, और ये डिसमल जीरो से हट गया, फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा तो इक्वल टू टू सेंटीमीटर, यही इसका आंसर हुआ ई सी का, ठीक है। ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन है, सॉल्यूशन दो, फिर लिखेंगे in triangle A B C, nomenclature वही है, शेप थोड़ा डिफरेंस है, A B C D E parallel to B C, ठीक है। अब लिख देंगे ए डी, ये है figure, A B C parallel to D है तो A D by D B, ठीक है। तो लिख देंगे A D by D B equal to ऐसे ही हो जाएगा A E by E C, A E by E C, तो लिख देंगे A E by E C. A D कितना है मेरा निकालना है, तो ए डी को फाइंड आउट करना है। डी बी है मेरा कितना, डी बी है सेवन पॉइंट टू, तो डाल देंगे यहाँ सेवन पॉइंट टू डाल दिया, इक्वल टू ए ई कितना है मेरा, ए ई है वन पॉइंट एट सेंटीमीटर, तो यहाँ वन पॉइंट एट सेंटीमीटर डाल दिया सेंटीमीटर, और ये कितना five point four centimetre E C, तो यहाँ फाइव पॉइंट फोर डाल दिया। अब फिर यहाँ क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे इसको, तो दिस इम्प्लाइज क्या हो जाएगा, five point four into A D equal to one point eight into seven point two, ठीक है। Five point four into A D cross multiplication हो गया one point eight into seven point two. अब ए डी हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई है ए डी के साथ फाइव पॉइंट फोर, तो इधर डिवाइड हो जाएगा one point eight into seven point two by five point four, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, एक डिसमल इसको यहाँ से रिप्लेस कर देंगे, एक डिसमल यहाँ से रिप्लेस कर देंगे। A D is equal to eighteen into seven by seven point two by fifty four, eighteen one जा एटीन थ्री जा, ये हो गया A D is equal to seven point two, A D is equal to seven point two बच गया ऊपर में बाई थ्री, इसलिए ए डी हो गया कितना, थ्री से इसमें डिवाइड करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, वन बचा, टू लेंगे, डिसमल बीच में आ गया तो डिसमल डाल देंगे, ट्वेल्व हो गया, थ्री ट्वेल्व जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ फोर डाल दिया इतना सेंटीमीटर। यही इसका आंसर है। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स।